हेलो दोस्तों, मैं Ali Sir आपके अपने YouTube channel online study 24/7 पर आप सबका मोस्ट वेलकम करता हूं। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग जान रहे थे कि हमारे एक रूट वर्ड की सीरीज बहुत ही अच्छे के साथ चल रही थी और उसी को हम लोग आगे बढ़ाते हैं, कुछ और वर्ड्स को आज देखेंगे जो बहुत ही ज़्यादा अपने आप में क्रूशियल हैं। देखिए, ये वर्ड आपका है अग्राफिया। अग्राफिया जो वर्ड आपका है, ये वर्ड आपका पूछा गया था दोस्तों, आपका ये वर्ड पूछा गया था 2019 में, ठीक है दोस्तों, 2019 में ये वर्ड पूछा गया था अग्राफिया, इसको लिख लीजिएगा, 2009 में, सॉरी 2009 में पूछा गया था। एक्चुअल में इसका मतलब क्या था अग्राफिया का, ठीक है। तो दोस्तों हम लोग इसको देखते हैं, जैसा कि हमने आपको बताया था कि आप जानते हैं जब भी किसी वर्ड के स्टार्टिंग में क्या लगा हो भाई, उसमें ए लगा हो या तो एन लगा हो, तो इसका मतलब क्या होता है कि वो वर्ड अपने आप में एक नेगेटिव वर्ड का सेंस देता है, ठीक है। नेगेटिव वर्ड का एक सेंस देता है तो इसका मतलब वो वर्ड कैसा हो जाएगा, नेगेटिव वर्ड हो जाएगा, ठीक है। यहां पर जब इसका मतलब क्या है, एक ग्राफिया, अग्राफिया का मतलब अगर हम ए यहां से रिमूव कर दे तो क्या रह जाएगा, ग्राफिया रह जाएगा, नहीं रह जाएगा, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। ए का मतलब यहाँ पर क्या है, जब इसको नेगेटिव बना देता है तो ए का मतलब जाहिर सी बात है, तो हम लोग ए को किसमें भाई इन्वॉल्व कर देते हैं, ए का मतलब होता है यहाँ पर नॉट, ओके डन, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड हम लोग यहाँ पर देखते हैं, एक हमें दूसरा वर्ड मिलता है जिसका मतलब होता है ग्राफ, ठीक है। क्या मतलब होता है, ग्राफ। ये ग्राफ लिखा हुआ है, ठीक, आप लिख लीजिएगा इसमें ग्राफ, ओके। जब आपने ये ग्राफ लिखा है तो आपको पता होना चाहिए कि ग्राफ का मतलब क्या होता है। कोई भी एक फिगर, ग्राफ बनाते हैं हम लोग, ग्राफ, ठीक है, चित्र बनाते हैं उस प्रकार का, उसको बोलते हैं ग्राफ। और ग्राफ हम दोस्तों किससे बनाते हैं, राइट करके बनाते हैं, कुछ लोग लिख के बनाते हैं, ठीक है। तो ग्राफ का यहाँ पर सेंस क्या है, राइटिंग, ओके डन, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड हमारा इसमें लिखा हुआ एक है आई ए या, और जब भी ये किसी वर्ड के लास्ट में जुड़ता है तो ये उसको क्या बना देता है दोस्तों, ये उसको एक स्पेसिफिक आइडेंटिफिकेशन दे देता है कि वो बन गया है आपका नाउन, ठीक है। अब यहां से मेरे भाई देखते हैं हम लोग आगे। देखिए राइटिंग तो हो गया है और राइटिंग के साथ में क्या जुड़ा हुआ है, नॉट. नॉट का मतलब जो चीज राइटिंग में ना हो, राइटिंग के योग्य ना हो, इसका मतलब क्या होता है, loss of the ability to write. क्या होता है, लिखिएगा आप, loss of the ability, loss of the ability to write, ठीक है, टू राइट। देखिए एक्चुअल में इसका मतलब क्या होता है, loss of the ability, ability का मतलब योग्यता, जिसके पास योग्यता ना हो किसकी, राइट करने की, लिखने की, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, अग्राफिया। समझ में आ गया, नहीं समझ में आ गया, डन।
बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ जो बहुत ही ज्यादा क्रूशियल है, इसेंशियल है और बेनिफिशियल है आपके लिए। देखिए दोस्तों, नेक्स्ट वर्ड हमारा है एलेक्सिया। एलेक्सिया का मतलब क्या होता है? एलेक्सिया, एलेक्सिया का मतलब क्या होता है? यहाँ पर बहुत ही अच्छा वर्ड है। देखिए यहाँ पर क्या होता है, ए का मतलब आप जानते हैं कि निगेटिव वर्ड होता है, ठीक है, और नॉट अपने साथ लेता है, तो ए या एन क्या लेता है भाई? नॉट लेता है, ठीक है दोस्तों, हमने यहाँ पर लिख लिया नॉट। ओके, नेक्स्ट हमारा क्या है, ये किससे मिलके बना हुआ है? लिक्स से मिलके बना है, लिक्स, एल ई एक्स, लिक्स। और जबकि लिक्स का जो मतलब होता है, लिक्स का मतलब होता है दोस्तों रीडिंग। क्या होता है? रीडिंग होता है, ठीक है, समझ में आ रहा है, ये आप समझ लीजिएगा, रीडिंग होता है। ओके, रीडिंग ये होता है लिक्स, ये इतना हो गया हमारा, ए यहाँ से हो गया और लिक्स यहाँ तक हो गया। अब जिसके लास्ट में आई ए लगा हो वो क्या बन जाता है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए मेरे भाई बहुत प्यार से कि वो हो जाता है क्या भैया, नाउन हो जाता है, ठीक है। अब इसका मतलब क्या होता है, देखिए ये वो चीज होती है कि जिसके पास रीडिंग की एबिलिटी ना हो, यानी कि रीडिंग की स्किल ना हो, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एलेक्सिया बोलते हैं, ठीक है। हम इसको कह सकते हैं दोस्तों, क्या कह सकते हैं, loss of the ability, loss of the ability to read, ठीक है। ये आपका पूछा जाता है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में, ठीक है। क्या पूछा जाता है, अगर क्वेश्चन ऐसे आएगा loss of the ability to write called what, तो आप बता देंगे दोस्तों क्या, अग्राफिया, ठीक है। Loss of the ability to read क्या होता है, एलेक्सिया। ओके, गॉट इट। चलिए नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा बहुत प्यारा शब्द है, देखिए क्या लिखा हुआ है, एम्ब्रोसिया। एम्ब्रोसिया का मतलब क्या होता है दोस्तों, आइए इसको समझते हैं बहुत ही प्यार से। एम्ब्रोसिया किस शब्द से बना हुआ है, देखिएगा। एक्चुअल में एम्ब्रोसिया जो आपका शब्द है पहले तो ए से बना हुआ है, फिर ब्रोट्स से मिलके बना हुआ है, ठीक है दोस्तों। आइए देखते हैं क्या होता है। ए का मतलब होता है यहाँ पर नॉट. आप क्या लिखेंगे दोस्तों, नॉट. नॉट का मतलब नहीं से, जब भी किसी के, किसी वर्ड के स्टार्टिंग में ए जुड़ जाए तो इसका मतलब क्या हो जाता है, वो निगेटिव वर्ड हो जाता है, ठीक है दोस्तों। आप यहाँ पर क्या लिखेंगे दोस्तों, नॉट लिख लेंगे, ठीक है। तो आपने लिखा कि ए का मतलब होता है नॉट और प्लस ये किससे मिलके बना हुआ है दोस्तों, प्लस ये मिलके बना हुआ है ब्रोटस से, ब्रोटस, ठीक है, ब्रोटस, ठीक है। ब्रोटस, या तो इसको, हाँ, ब्रोटस से मिलके बना हुआ है और लास्ट में इसमें लिखा हुआ है क्या, आई ए, ठीक है। आई ए जब भी जुड़ जाता है ये बना देता है उसको क्या दोस्तों, नाउन, ठीक है। और ब्रोटस को हम लोग क्या कह सकते हैं, कह सकते हैं, ब्रोटस का मतलब होता है डेथ, ठीक है दोस्तों। हम इसको क्या लिखेंगे, डेथ, ओके।
अब एक्चुअल में होता क्या है, देखिए एम्ब्रोसिया का मतलब क्या होता है कि जो चीज, जो चीज आपको मरने ना दे, जो चीज किसी भी व्यक्ति को डेथ को रोके, प्रिवेंट करे, उसे क्या कहेंगे? एम्ब्रोसिया कहेंगे, ठीक है। तो एम्ब्रोसिया जो चीज किसी को मरने ना दे, एक्चुअल में इसका जो इंग्लिश मीन आप लिखेंगे तो आप लिखेंगे food of God, food of God that, that, that made them immortal. क्या लिखेंगे दोस्तों? इमोर्टल। और इमोर्टल का मतलब क्या होता है आप जानते हैं, इमोर्टल का मतलब होता है अमर। तो अमर होने के लिए आपको क्या लेना पड़ेगा दोस्तों बताइए? तो अमर होने के लिए आपको लेना पड़ेगा क्या? अमृत, ठीक है। तो एम्ब्रोसिया का मतलब वैसे तो आप कहीं कहीं पे देखेंगे तो कुछ बुक्स में आपको एम्ब्रोसिया का मतलब मिलेगा प्रसाद, ठीक है। क्या मिलेगा दोस्तों? प्रसाद। और प्रसाद को ही यहाँ पर क्या लिया गया है? अमृत के तौर पे कंसीडर किया गया है, ठीक है दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड हमारा बहुत ही वंडरफुल, बहुत ही ब्यूटीफुल है, जिसका प्रोनाउंसिएशन है एमनीशिया। क्या है? एमनीशिया। एमनीशिया किस शब्द से मिलकर बना है, क्या इसका रूट वर्ड है, आइए उसको देखते हैं। देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, सबसे पहले क्या है इसमें ए, और ए का मतलब आप जानते हैं जब भी किसी वर्ड के स्टार्टिंग में ए या एन आ जाए तो उसका मतलब होता है नॉट, ठीक है, ए हो गया। नेक्स्ट वर्ड ये हमारा किससे मिलकर बना है? मैनी से, many, M N E, many से मिलकर बना है। और जबकि मैनी का मतलब क्या होता है? मैनी का मतलब होता है माइंड। क्या होता है दोस्तों? माइंड, ठीक है। और लास्ट में इसके क्या जुड़ा हुआ है? सिया, एस आई ए। और सिया जब भी किसी के लास्ट में जुड़ जाता है तो उसे बना देता है क्या दोस्तों? नाउन बना देता है, ठीक है। अब देखिए ये क्या होता है, नॉट का मतलब नॉट ही होता है, और माइंड का मतलब यहाँ पर मेमोरी से आपका, किससे? मेमोरी से, ठीक है, आपने मेमोरी से। तो जिसके पास मेमोरी ना हो, यानी कि कह सकते हैं लॉस ऑफ मेमोरी, ठीक है, क्या लिखेंगे आप? लॉस ऑफ मेमोरी, ठीक है। तो लॉस ऑफ मेमोरी का मतलब क्या हो जाता है दोस्तों? यादाश्त का खो जाना। तो आप क्या लिखेंगे? यादाश्त का खो जाना, ठीक है, यादाश्त का खो जाना मतलब जिसको यादाश्त ना रहे, जिसकी यादाश्त ना रहे उसको बोलते हैं यादाश्त का खो जाना, यानी कि एमनीशिया, ठीक है दोस्तों। ये हमारे फोर वर्ड्स आज के कंप्लीट हुए हैं। अगर आपको हमारे सेशंस अच्छे लग रहे हो तो दोस्तों प्लीज कमेंट्स करिएगा, शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, और हाँ, आपके अपने परिवार onlinestudy24*7 पर जाकर के सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसको सब्सक्राइब जरूर करें। Okay, thank you so much.